Hello everyone, welcome back to my channel. आज नींबू के रस से मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बालों को जड़ से काला कैसे कर सकते हो। देखिए, हम सभी परेशान रहते हैं अपने सफ़ेद बालों की वजह से और ये मेन tension की वजह से होता है। तो अपने खान पान और अपने थोड़ी सी लाइफ चेंजेस करने हैं, आपने tension नहीं लेना है। प्रेशर की वजह से होता है, कई हम कई बार यूँ होता है कि हम किसी चीज़ के काफ़ी tension लेते हैं, प्रेशर रहता है हमारे माइंड पे, तो उसका असर हमारे बालों पर, हमारी हेल्थ पर भी दिखता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, थोड़ा आप tension कम लीजिए, हेल्थी चीज़ फूड्स वगैरह खाइए, तो भरपूर मात्रा में पानी पीजिए, देखिएगा अपने आप ये गायब हो जाएगा। और ये रेमेडी इस्तेमाल कीजिएगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है आंवला पाउडर। ये देखिए, मेरा ग्राइंडर में ही मैंने इसको रखा है क्योंकि मैंने घर पे ही आंवला पाउडर रेडी किया था। आंवले को ग्राइंड करके इसको सुखा लिया था धूप में अच्छी तरह से तीन चार दिनों तक के लिए। वैसे आजकल तो एक दो दिन में ही सूख जा रहा है और इसको ग्राइंड कर लिया था। अगर आपके पास होममेड नहीं है तो आप मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हो। तो ये आपने डालना है अपनी क्वांटिटी के हिसाब से जितना बनाना है। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच डाला है। और अब आपने इसमें डालना है लेमन जूस। अगर आपको लेमन जूस सूट करता है तो आप इसमें डालिएगा। भरपूर मात्रा में इसमें साइट्रिक एसिड होता है, विटामिन सी पाया जाता है जो कि आपके बालों को काला करता है। तो यहाँ पर हमने दो लेमन का जूस डालना है। अगर लेमन सूट नहीं करता है तो नेक्स्ट चीज़ मैं अभी आगे बताने लगी हूँ, तो वो आप डाल सकते हो। तो आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब आपने इसमें डालना है काला कत्था। काला कत्था भी हमारे बालों को ब्लैक फॉर्म में करने के लिए काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है। तो आपने यहाँ पे आधी से भी थोड़ा कम इसमें डालना है, यानी कि आधे का आधा चम्मच। और ये आपको किसी भी पंसारी शॉप में आराम से मिल जाएगा। इसके बाद अब आपने इसमें डालना है कॉफ़ी पाउडर। ये सभी चीज़ें हमारे घर में ईज़िली अवेलेबल रहती हैं। काला कत्था अगर आपके पास नहीं है, ब्राउन कत्था आपको मिलता है तो आप उसको ग्रेट कर लीजिए और फिर आप उसको रोस्ट कर लीजिए तवे पर, तो वो ब्लैक फॉर्म में हो जाएगा। तो आप उसको स्टोर करके रख लीजिएगा किसी भी एयर टाइट कंटेनर पे। अब आपने इसमें डालना है भृंगराज पाउडर। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से इसमें डाल सकते हो। अगर दो चम्मच आंवले पाउडर का आपने इसमें डाला है तो दो चम्मच ही आपने इसमें भृंगराज पाउडर डालना है। इसको डालिए और अब आपने इसमें डालना है ऑरेंज जूस। आपने एक बात का मेन ध्यान रखना है कि आपने इसमें पानी की बूंद भी नहीं डालनी है, ज़रा सा भी पानी इसमें ऐड नहीं करना है। आपने इसमें ऐड करना है ऑरेंज जूस या फिर लेमन जूस, इन दोनों की से ही आपने इसको मिक्स करना है अच्छी तरह से। अगर आपको लेमन सूट नहीं करता तो आप सिर्फ ऑरेंज जूस डाल सकते हो, और अगर ऑरेंज जूस भी नहीं है आपके पास, वो भी नहीं डालना चाहते हो तो आप इसमें एलोवेरा जेल डाल दीजिए। फ्रेश डालिएगा एलोवेरा जेल तो बहुत अच्छी बात, वो बहुत ही नेचुरल वे से वर्क करता है।
उसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लीजिएगा और उसको डाल दीजिएगा। अच्छी तरह से इसको अब आपने मिक्स कर लेना है। देखिए, हमने इसमें जितनी चीज़ें डाली है ना, भरपूर मात्रा से इसमें विटामिन सी पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर रहता है और ये जो पाउडर्स हमने डाले हैं, इन सब का कॉम्बिनेशन एक पावरफुल कॉम्बिनेशन बनाता है, जो कि हमारे बालों को ब्लैक फॉर्म में करने के लिए बेहतरीन वर्क करता है काफ़ी तेज़ी से। तो इसको लगाना कैसे है तो आप ये भी जान लीजिए, अपने क्लीन हेयर पे इसको लगाना है। ऑयली हेयर नहीं होने चाहिए आपके, ऑयली हेयर नहीं होने चाहिए, जैसा आप मेहंदी लगाते हो ठीक वैसे ही आपके क्लीन हेयर होने चाहिए। आपने इसको अच्छी तरह से उस पर अप्लाई करना है, एक घंटे तक के लिए इसको छोड़ देना है, टाइम नहीं है तो आप आधे घंटे तक के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद प्लेन वाटर से आपने वॉश कर लेना है। देखिए, हमने इससे कोई ऑयल नहीं डाला तो शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि हाँ शैम्पू करना है तो आप नेक्स्ट डे ही शैम्पू कीजिएगा। तो आपने सिर्फ प्लेन वाटर से वॉश करना है, नेक्स्ट डे शैम्पू कर लेना है। और हफ्ते में आपने इसको दो से तीन बार इस्तेमाल करना ही करना है। फिर देखिएगा कितना अच्छा रिजल्ट, विजिबल रिजल्ट आपके सामने रहेगा। बालों से झड़ने की प्रॉब्लम है वो भी दूर होगी, बालों की ग्रोथ ही तेज करेगा और आपके जो रूखे ड्राई फ्रीजी हेयर हो गए हैं ना, उसको भी ये ठीक करता है। तो इसको आप ज़रूर ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना प्यार इस वीडियो को ज़रूर दिखाइएगा, भर भर के शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और सबकी भी इससे हेल्प हो जाए। और लाइक कीजिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा विद बेल आइकन, ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। चलिए मिलती हूँ आपसे न्यू अच्छी और इफेक्टिव वीडियो के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.